Hello friends, welcome to the channel Chalo learn karte hai और मेरा नाम है Manisha. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने शेयर करने जा रही हूँ Ukg evs का worksheet, जैसा कि आपने देख लिया होगा। तो I hope आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा बच्चों को पढ़ाने में। तो फिर हमें बच्चों को evs कैसे पढ़ाना है? बच्चों को हमें इस तरह से देना है कि उनका जो है वो जैसे मैचिंग हमें दे देना है, टिक लगाने के लिए दे देना है, जिससे उनका जो है वो पढ़ने में भी मन लगे, ठीक है। और हमारा भी काम पूरा हो जाएगा, हम भी सेटिस्फाइड हो जाएंगे कि हाँ बच्चे ने पढ़ लिया है। तो हमें इस तरह से मैचिंग करते हुए उन्हें सिखाना है, उन्हें देना है सीखने के लिए। तो उन्हें evs में पार्ट्स ऑफ बॉडी दिए जाते हैं, Sense organs से उनकी पहचान कराई जाती है। तो इस तरह से हमें क्या करना है कि नोज, आई इस तरह से लिखना है और इधर मैंने पिक्चर बना दिए हैं उसके, ठीक है। तो जैसे नोज है तो ये नोज है, तो बच्चे क्या करेंगे, मैच करेंगे। आई है तो ये आई हो गया, फिट है तो ये फिट, ईयर है तो ईयर, इस तरह से। फिर इसी तरह टीथ है, यहाँ पर टीथ है, हेयर है, ये देखिए ये हेयर है, तो ये देखिए मैंने फिगर बना के ये हेयर बना दिया है और यहाँ पर मैंने क्या किया, टिक लगा दिया, जिससे पहचान जाएंगे बच्चे कि इसे ही हेयर, मतलब इसी को इंडिकेट करना है, ठीक है। तो हेयर हो गया, ये हेयर, एल्बो, इसे एल्बो कहते हैं तो एल्बो, और ये लेग। तो इस तरह से ये मैचिंग दे दिए जाएंगे उन्हें, ठीक है। हमें उन्हें worksheet तैयार करके देना है मैचिंग इस तरह से, और एग्जाम में भी इस तरह से पूछा जाता है। फिर एनिमल्स बेबी, एनिमल्स बेबी उन्हें याद कराना होगा। जैसे काउ का क्या होता है, तो ये भी मैंने मैचिंग के तौर पर ही दिया है, ठीक है। इसे क्या करें बच्चे, मैच करेंगे, क्योंकि मैचिंग में बच्चों को बहुत मजा आता है, इसलिए उन्हें वही चीज़ दे जिससे उन्हें पढ़ने में मन लगे। हाँ, तो मैचिंग दे दे, टिक दे दे, या फिर नाम लिखना तो है ही उनको, वो तो दिया ही जाता है एग्जाम में भी। तो worksheet आप इस तरह तैयार करके देना है आपको। अब जैसे काउ है तो काउ का बेबी काफ, लायन का बेबी कब, कैट का किटन, डॉग का पपी, सिप लैम्ब हो जाएगा, मंकी का किड होता है, तो ये मंकी का किड हो गया। इसी तरह हैंड का बेबी चिक, डक का डकलिंग, ये मैं इस तरह से आपको बता भी दे रही हूँ बेबीज के नाम। हॉर्स का कोल्ट हो जाता है, पिग का पिगलेट, गोट का किड और डियर का फॉन। तो इस तरह से ये बच्चे मैच करेंगे, आपको इन, इन्हें इस तरह से मैच करने के लिए देना है। देखिए, अगर आप कलरफुल पेंसिल या पेन का यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बच्चे कलर से अट्रैक्ट होते हैं और वो अच्छे से पढ़ाई भी करते हैं। लेकिन अगर ऐसा आप नहीं भी दे तो कोई बात नहीं, आप सिंपल सा पेन से या फिर पेन से ही, पेन से ही देना होगा, तो कॉपी में आप पेन से दे दें, बच्चे तो पेंसिल से ही उसका आंसर करेंगे, ठीक है। तो या तो फिर आप कलरफुल पेन का यूज़ करें या फिर पेन का। तो कलरफुल पेन का यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि बच्चे मन लगाकर पढ़ते हैं।
अब जैसे मैंने वहाँ पर मैच दे दिया, मैचिंग करने के लिए दिया था, उसी तरह आप टिक द आंसर भी करने के लिए दे सकते हैं, जिससे बच्चों को क्या हो जाएगा, वो तुरंत याद हो जाएगा। क्योंकि टिक में दो ऑप्शन रखते हैं हम लोग, तो दो ऑप्शन रखेंगे तो एक बच्चे को याद हो जाएगा, ठीक है। तो मेरा कहना यही होगा कि आप टिक करने के लिए दें, उसके बाद फिर आप मैचिंग दें, ठीक है। इस तरह से उनका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, चाहे वो बेबीज नेम हो, चाहे वो Animals home हो, चाहे वो Animals sounds हो, कुछ भी हो, आप टिक करने के लिए ज़रूर दें। जैसे कॉज बेबी है तो कॉज बेबी क्या कब होगा कि काफ होगा, तो काफ होगा तो इस तरह से टिक हो जाएगा, बच्चे टिक करेंगे। फिर कैट्स बेबी है तो किटन होगा, शिप्स बेबी तो लैम्ब। तो इस तरह से बच्चों को याद हो जाएगा। दो ऑप्शन देंगे तो एक बच्चे को टिक लगाएंगे या गलत भी टिक लगाते तो हम बताएंगे उन्हें, तो उन्हें याद हो जाएगा। फिर मैच करने के लिए दें। Animals home, अब इसमें Animals home भी पूछे जाते हैं कि एनिमल्स का घर कहाँ है, ठीक है। मतलब जो एनिमल्स के नाम दिए गए हैं उनके घर क्या कहलाते हैं। जैसे डॉग का क्या कहलाता है तो कैनल, डॉग्स का क्या होता है, हॉर्स का अस्तबल होता है, काउ का शेड होता है S H E D, bear का केव, बेयर का केव हो जाएगा। फिर हैन का क्या हो जाएगा, हैन का कूप होता है। होम, ये मैं होम बता रही हूँ। लायन का डेन, स्पाइडर का web, W E B web, और पिग का पिग्स टी, ठीक है। ये हो गया, ये होम्स नेम हो गए। और आप इसी तरह टिक लगाने के लिए इस तरह से आप दे सकते हैं। फिर आता है इसमें right name of sense organs. Sense organs Ukg में बच्चों को पढ़ाया जाता है, तो Sense organs होते हैं फाइव, जैसे ears, eyes, nose, tongue and skin, ठीक है। तो आप ये बताएं बच्चों को और उन्हें याद कराएं। और बच्चे क्या करेंगे, लिखेंगे। इस तरह से डैश दे दें, डैश के ऊपर बच्चे क्या करेंगे, लिखेंगे फाइव सेंस ऑर्गन। हाँ, आप, आप ऐसे भी कर सकते हैं कि फिगर बना दें, ईयर्स का जैसे पिक्चर बना दिया, आइज का पिक्चर बना दिया, बच्चे उसका स्पेलिंग लिख लेंगे। तो इस तरह से जब बच्चों को याद हो जाए तब उन्हें पूरा वर्ड लिखने के लिए दें। तो इस तरह से आप दो दो चीज़ बना के दे सकते हो उन्हें, ठीक है। एक पिक्चर के थ्रू और एक सीधे डायरेक्ट वो वर्ड लिखेंगे। तो कान हो गया, आँख हो गया, नाक हो गया, जीभ हो गया और स्किन यानी चमड़ा। तो इस तरह से ये सेंस ऑर्गन हो गए पांच। फिर राइट wild animals name भी आता है, जैसे lion, tiger, elephant, monkey, bear, deer, fox. अब इसमें क्या होता है कि बच्चों को एलिफेंट जैसे है, इसकी लंबी स्पेलिंग है तो बच्चों को जल्दी याद नहीं होता है, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, जो छोटे छोटे स्पेलिंग होते हैं पहले वो उन्हें याद करा दे, जैसे लायन, टाइगर। फिर देखिए बेयर भी है, फोर लेटर है, डियर में भी फोर लेटर है, फॉक्स, फॉक्स में थ्री लेटर है। तो इस तरह से बच्चे क्या याद कर लेंगे। ऐसे तो जनरली पांच से दस बच्चों को याद कराया जाता है, लेकिन दिए जाते हैं दो या तीन, और नहीं तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा पाँच दिया जाता है उन्हें। फाइव वर्ड्स, फाइव लिखने के लिए दिए जाते हैं, चाहे वो वाइल्ड एनिमल हो, चाहे वो डोमेस्टिक एनिमल हो, ठीक है, या फ्लावर्स नेम हो, तो उन्हें कम से कम आप पाँच तो ज़रूर उन्हें याद कराना है, ठीक है। तो इस तरह से दें। फिर राइट बर्ड्स नेम है तो hen, duck, crow, peacock, owl, parrot. तो इस तरह से देखिए हैंड भी बच्चों को जल्दी याद होगा, hen, duck, crow, owl, okay, parrot. अब कॉक का बच्चों को स्पेलिंग याद है अगर, तो पीकॉक का स्पेलिंग याद हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप बच्चों को याद कराएं। फिर आता है राइट इंसेक्ट्स नेम। इसमें इंसेक्ट्स बच्चों को लिखना है, कीड़े मकोड़े जो होते हैं, जैसे एंट है, मॉस्किटो है, मॉस्किटो, बीटल है, B W T L E beetle. और देखिए बी भी है तो बी डब्ल्यू बी हो गया और B W T L E beetle हो गया, तो दोनों का स्पेलिंग लगभग सेम है, तो याद हो जाएगा बच्चों को जल्दी। फिर बटरफ्लाई है तो बटरफ्लाई में देखिए एफ एल वाई फ्लाई हो गया और बटर हो गया। उसी तरह हाउस फ्लाई में भी फ्लाई है लास्ट में, तो आप इस तरह से उन्हें याद करा सकते हैं, बटरफ्लाई, हाउस फ्लाई। हम्म, उन्हें याद भी हो जाएगा। जब वो फ्लाई बोलेंगे बटरफ्लाई तो उन्हें हाउस फ्लाई भी याद आ जाएगा कि हाउस फ्लाई भी होता है इंसेक्ट्स नेम में। तो इस तरह से याद कराएं। फिर राइट फेस्टिवल्स नेम है तो उसमें होली, दिवाली, क्रिसमस, ईद, ये सब फेस्टिवल्स नेम उन्हें याद कराएं। पांच तो ज़रूर याद कराना उन्हें। फिर वाटर एनिमल्स नेम आता है, fish, frog, turtle, star fish, इस तरह से। फिर देखिए Animals sounds आता है। Animals sounds, एनिमल जो साउंड करते हैं, जो बोलते हैं, वो साउंड उन्हें बच्चों को लिखना रहता है। तो जैसे डक का क्या होता है, ये मैच, मैचिंग करने के लिए मैंने दिया है। डक का क्वैक, लायन का रोअर, माउस का स्क्विक, माउस का होता है squeak, S Q U E A K, pig का oink, O I N K, cow का होता है मूस, डंकी का prays, P R A Y S, ठीक है। तो ये हो गया साउंड्स, आप टिक करने के लिए भी इसमें दे सकते हैं। फिर पीपल हु हेल्प अस, जो हमारी हेल्प करते हैं पीपल, उन्हें उनका नाम लिखना है। तो doctor, teacher, plumber, carpenter, cobbler. देखिए इसमें मैंने बच्चों को अपने कैसे याद कराया था, जिसके लास्ट में आर आता हो उसे याद कर लो, ठीक है। तो डॉक्टर में भी आर, टीचर में भी आर, प्लम्बर में भी आर, कारपेंटर, मतलब एक तरह से रैमिंग वर्ड्स टाइप के हो गए। तो इस तरह से आप बच्चों को याद करा सकते हैं, doctor, teacher, plumber, carpenter, cobbler, barber भी आ जाता है, मेजन आ जाता है। तो इस तरह से आप बच्चों को दीजिए। फिर फिर आपको ट्रांसपोर्ट्स नेम भी आ जाते हैं, जैसे लैंड ट्रांसपोर्ट हो गया, वाटर ट्रांसपोर्ट हो गया, एयर ट्रांसपोर्ट हो गया, ये भी आता है लिखने के लिए, तो वो आप दे सकते हैं। तो इस तरह से Ukg में आपको evs में इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मैचिंग या फिर टिक लगाना, पिक्चर्स के थ्रू, पिक्चर्स के थ्रू भी पूछा जाता है। तो इस तरह से आप बच्चों को evs का worksheet तैयार करके दीजिए, ठीक है, और आप भी सेटिस्फाइड हो जाएं कि हाँ बच्चे ने मेरे इतना सीख लिया है।
तो video मेरा पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इसे like share ज़रूर करिएगा। जिन्होंने Subscribe नहीं किया है वो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर लें, क्योंकि मैं बच्चों के लिए ऐसी ही वीडियोस बनाती हूँ। ओके, फिर thank you, thanks for watching.